जिसे कि हमने प्रीवियस सेशन में OCM के अंदर कुछ मॉडल्स पड़े जिसमें तीन टाइप के मॉडल्स हमने देखे पहला देखा C2C मॉडल जहां पे एक कंजूमर एक उनलाइन प्लेटफॉर्म पे अपना सेकेंड इन गूड्स बेचता है अधर कंजूमर को तो उस मॉडल को नाम दिया है C2C मॉडल्स जिसे बहुत सरी वेबसाइट से अवेलेबल इंटरेट के अंदर जो आपको वेब के अंदर जो आपको वेबसाइट प्रवाइट करती है C2C वेबसाइट जिसे कुईकर हो गया OLX हो गया वो सब C2C वेबसाइट सी फिर हमने देखा B2C जहां पर बिजनेस यूनिट्स बिजनेस यूनिट्स कंजूमर के लिए फाइनल कंजूमर के लिए गुड्स बेचने के लिए एक ओनलाइन प्लेटफर्म सेलेक करती है वैब बनाती है और उस वैब के थुरू वो अपने गुड्स को बेचती है और बायर और सेलर जब मिल जाते है बड़ यहां बायर होता है बिजनेस यूनिट्स यहां फर्म यह ओन्डाइजिशन या इंडिजिवल मिल सकता है और एक कंज्यूमर मिलते हैं उस ऑनलाइन प्रेटफर्म को नाम दिया है बीटू सी मॉडल फिर तीसरा दिया बीटू बी मॉडल यहां पर दो बिजनेस और बिजनेस की धील करते है यहां बायर भी एक बिजनेस और सेलर भी एक ताकि वो फर्दर सेल प्रोड़क्ट कर पाए तो ऐसे मॉडल को अपने बुला है बीटू बी मॉडल अब अलीबाबा जो मैं आपको बताया अब अलीबाबा करना वह और वह उसा एक्जामपल से है मैं आपको देसकता हूँ इस एक्जामपल अभी देखिए सब्सक्राइब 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 तो तब उसको अपन बोलेंगे B2B Business, B2B Model क्योंकि खरीदने वाला भी एक Business Ownersion है और बेशने वाला भी एक Business, तो जब दो Business Ownersion आपस में डील करते हैं थूरू Website उसको बोलते हैं B2B Model दूसरे एक्जामपल दिया मैं आपको Quicker and Mahindra Sorry, Ola and Mahindra तो Ola ने क्या किया? Ola ने अपने Driver Partners के लिए Mahindra से टायप किया और Mahindra को 100 Car का 100 Car का Tender Pass करवाया और Mahindra को गोला कि आप हमें कम ब्याज में कम रेट पे हमारे Driver Partners को Driver Partners को Car करो और Better Loan पे Car करो जिससे क्या हुआ? Ola ने Business किया Mahindra की Car लेकर तो Mahindra भी एक Business Organization है और Ola भी एक Business Organization है दोनों ने क्या किया? टायप किया, दोनों ने डील किया तो उस module को अपन बोलेंगे B2B model क्या नहीं है अपन? फिर next है C2B model अब C2B और B2 उसमें फरक है क्या फरक है पहले पढ़ता हूँ रफिर आपको समझा के ताहू दो पहले बीदो है उसमें तोबंधे आदू theo अध़ तो मुरस डेख उ अंडर अधर इस धे आपको सम्जा के इताहू और फिर ऑको सम्जा के दिताहू थैँंड बादी एक ये हीया सम्ट मुझा the form then review the requirement of the consumer and then quote their price for the product or service requested by example of B2C or C2B में फरक है देखो जबी भी एक बिस्निस ओमेशन एक ऐसी वेबशाइड नाता है जहां पर अपना प्रोड़क डिस्प्ले करता है अपना भाव रखता है और कंज्यूमर खईता है तो वह बी टू सी मॉडल लेकिन जबी भी ऐसी वेबशाइड नेंगी यहां पर अपना प्राइज लगता है और उस बिस्निस ओक्नेशन उस ब्रोड़क को तैयार पते देता ह कि उसकी रिक्वार्मन के सबसे तो तब हम कहेंगे वह सी टू भी हो गई चुकि बीटू सी में पहल की थी बिजनस ने कंज्यूमर को यहां पहल किये कस्टमर ने बिजनस को कि एग्जांपल दूँ तो फाइग्जांपल अभी मुझे घर में कलर कराना है कि कलर तो अकुमाल में यहां पर अपने साधारान पेंटर लेकि चाहते लिए कि मेट्रों आपको ऑगनेशन मनाए गए कलर वगरा करने के लिए वह और अपनी रिक्वार्म बताओ और अपनी र बजट यहां कि आपको सर्विस देते हैं कि अपने बीच में बर्जर की आपने एड़े की ती क्या तो अपने आजमी खुदी आएंगे पेंट कर जाएंगे आपका एक भी दाप लिए लगाई नहीं कलर हो गया है तो तो कहने का लोग क्या है प्लीज में को B2C और C2B में तो क्या है तो यहां पर कंजूमर ने पर अपनी रिक्वाइम बताई कि मेरा बजट इतना है पंदरा अगर तक कि में गर्म करना है फिर वो बिजन्स आपनेशन ने वो रिक्वाइमेंट के साब से वो सर्विस दिया तो तब हम कहेंगे उस मॉडल को C2B मॉडल यहां पर इ दुरूमें अंतर क्या है इसमझा कि आपको इस एक्जामपल दिया है पेस् गंट्रोल सर्विस टेक्सी सर्विसे ड्वार स्टेप फॉर्ड डिलिवरी सर्विसे अब आप याद किरों जमेटों अब जमेटों जब आप करते हो तो जमेटों के अंदर आप पहले पूश्ट कि आपको कॉन सा कॉन सा वो चाहिए केवैं , काँ वुडिस्टा रहा है कि है तो मैं झूम कर रहा है कॉन से कल रहा है वह कॉझत कर रहा है तो इसलिए वह स्टीटू भी मॉडल है समझा क्या जो मेटो वह कौन चाहिए और स्विगी यह सब स्टीटू मॉडल है यह एक्जामपल नंबल दिया पैस्ट कंट्रोल सबस्ट आपको मालों पैस्ट करूसर सिखाता है पान्सो वाली, हजार वाली, दो हजार वाली फिर वह सबस्ट से आपको उत्ती सर्विस यते हों तो उसको बोलेंगे हम सी टू भी मॉडल समझा क्या? आई समझा क्या? याज अब वह इसमें थोड़ा कम दिख रहा है आई तिंक सो गूगल के पास और एक्जाम पर सोंगे तो एक बाद पूछने तो गूगल भाई सबसे सी टू बी मॉडल सी टू बी पिटा है थोड़ा कभी-कभी होता है लैक शेफ ब्लॉगर वो बिल्स अचिछन कंपनी फॉर प्रमोटिंग दियर कुकिंग प्रॉट्ट अंद ब्लॉग तंडा कुछन को शोचल मिद्या उसर वो फिल इंसर्वे और प्रमोट प्रॉट्स एंसर्विस झाल प्रिज़ को झाल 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 ब्लॉबाश इन झाल प्रोग्राम्स, पेड तिस्टिमोनियल्स, और देटा शेरिंग. तो हमको देते हैं कुछ टुबिए माओ, तो उसको बोलेंगे C2Bot, बता एक्जाम्पल, यहां पर जो भी कस्टमर, पहले इनिशियेट करके, कस्टमर पहले इनिशियेट करके, प्लीज, कस्टमर पहले इनिशियेट करके, जहां पर अपनी रिक्वार्मेंट बता कि फिर वो बिजमस उचेन आपको सर्विस प्रोड करता है, उसको बोलते है C2Bot, क्लियर पिक्चर, फिर आते हैं, नेक्स कंसेप्ट है, बी टू ए, अब बी टू ए नीच यहां पर बी टू जी भी चलता ही है, एक्चुली इसको बहुत लोग बी टू जी बोलते हैं, एड्मिनिस्टिशन पर गवर्मेंट होता है, यहने बिजनिस टू गवर्मेंट, अब यह क्या है सुनो, दूम ध्यान दो, आपको समझ में आ जाएगा, दूम आपको में गवर्मेंट के हरे काम में डिपार्टिशन है क्या है, और विज दिपार्टमेंट को करत्वर करने के लिए कोई बिजनिस ऑग्राइशन गरेचन सर्विस दे रहा है, तो उस सर्विस इसको अपन बोलेंगे B2, उस मोडल को बोलेंगे B2A या B2G मोडल, बिजनि दू कि अलू।ा दू. अवक्त स्टेस्षरार बेस कंपने इन फोसेस। अब इन फोसेस डिड़ीय। डिपार्टेटर में गई डिल विश्टू आ घिल डिफियर्टॉत्मेe कई मने लैशना कि आप Ba बूत कउनफी ओए हो आपको सिस्टं चाहरा नहीं हूरा कि आपको एक ऐसा शॉफ्टर बना के दे रहे है कि जिससे आपकी ट्रेन कितने बज़ी चल रही क्या चल रही कौन सा और टिकेट कितनी बुकिंग हो रही सब सब ऑटमेटिक हो जाएगा लेकिन सालाना हमको इतना वैसा लगेंगा तो बताओ इनफोसिस क्या है एक बिस्न और सफ्टेमरंशन है रेल्वे क्या एक गव्वर्मेट डिपार्टमिट है तो उस इनफोसिस गंपनी ने जब गवर्मेंट डिपाट्मेंन को एक एसा सक्ष टेमरा कि ऍनीड़ एक धवर्मेंट Panически इक पर जसचे रहा तो इस इन शौन वो बिस्निस शाहन स्विस्टिजी दि तब उसको अपने बोलेंगे B2A या B2G model. समझ में आरा क्लियर? अदो इसमें बहुसा एग्सान जाम्ट भी दिये वह दिया दिको. इन कवर्स ओल दो ओल्डान एंट्राइन बेट्विनेस फर्म्स एंद पॉब्लिक एडिमिस्ट्रेशन पॉब्लिक एडिमिस्ट्रेशन आता है गोवर्मेंट इपार्ट्मेंट जो पॉब्लिक के यूटी लिटी के लिए बनाए गया है. समझ में आरा कुछ न को? For example, transaction involved in the registration of companies, payment of taxes, getting permits, etc. समझा क्या? यहने यहाँ पर initiate को उन कर रहा है पहले? Business किसे कर रहा है? Government से तो उसको बोलते हैं, B2G model. अब इसमें मैंने आपको example तो जोड़ा अलग दिये हुए. जब business organization, government के पास initiate करता है, फिर चले कोई बपस हो, तो इसको बोलेंगे B2G model. आप देखो, इसमें example यहाँ, payment of taxes, आप देखो, आप टेक्स भरते हो. तो टेक्स भरने के लिए आपकी दुकान का टेक्स भरते हो जब आप. तो आप government के online portal भी जाते को नहीं जाते हो. तो तब आपने business ने government को initiate किया, तो इसको बोलते है B2G model. आप government का rule क्या है? कि income tax, government बोलती ही, आपारी को, businessman को, कि income भी खुदी निकालो, compute भी खुदी करो, और टेक्स जिता भरना है, भर दो. फिर हम देखेंगे, तुम्हारा टेक्स सही है कि नहीं है? तो बता, initiate किसने किया पहले? किस को किया? तो B2G या B2A model होगे आपको. समझा के लिए आपको, जब business organization, किसी government की portal पे कुछ initiate करती है, गवर्मेंट को, तो उसको बोलते है B2G model. समझा के लिए आपको? अब next है C2A model, यहीं C2G model. जब consumer government के website के अंदर initiate करता है, portal में, consumer, business नहीं, business unit नहीं, firm नहीं, consumer, यहीं आम जनता, तो तब हम उसको बोलेंगे B2G model. एक्जामबल देखो, getting passport, आधार कार्ट, लाइसन, एक्सेटरा, अब यहीं आपको आधार कार जाने तो government की portal आपको खोलनी पड़ेगी ना, तो government की portal पे आप जब जाते हो, तब आप initiate कर रहे हों है, आप कौन consumer, कौन हो आप? क्योंकि government की service चाहिए है, तो government free में सर्वेश जाती है, आप से बदले में charges लेती है, तो charges लेती है, तो आप government कौन हो है, consumer कौन हो है, बट पहले initiate कौन कर रहा है, consumer, इसने C to A हुआ है, A to C नहीं हुआ, जो पहले initiate करता है, उसका नाम पहले आता है, हमेशा है रहतना, समझा क्या, अब simple है, मेरा आजार काट में को बनाना है, तो पहले तो मैं initiate करूँगा न, तो मैं government कौन हुआ, customer हुआ नो बटाएम पे, और मैं किसकी website use कर रहा हूँ, government की, तो in short, वहाँ पे, जब customer ने on electronic transition conduct किया, public department में, यह public administration में, तो उसको अपन बोलेंगे, C to G, यह C to A model, समझा क्लियर, administrative का है, यहाँ मतलब का government, कवा हुआ है, देखो तो लिखा हुआ है, पढ़ो, देखो, it covers all electronic transactions conducted between individuals, इंडीजियन यह अपन, customer, and public administration, यहने government, इंडीजियल का महतलब को हुआ हो आपन, सब लोग, तो अपन होगे, customer, को होगे、 और public administration तो गोववेंट, हो क्या क्लियर, समझा क्लियर, अब इसकी बनीफिट क्या है, अब एडवान जिसक्या है, पूरा वही लिखा हुआ है पढ़ो पास्ट पूरा नियुके अक घितने भी तु म arguably हिए नहीं हो जाए हर से ढपने और दोंहें पहल्य देखने के बाद कि शीज़ को अप्ड पर्टा अपड़ां के बहुता है इसको जो उलते अ में परें विन पर्ट कि ऑभी मॉडिल को अड़ाप परती है यह कोई भी मर्जिंग मोड को अड़ाप करती है तो पहले उसके उसके दोनों साइड देखने पड़ते हैं पूर्टिव भी निगेट्व साइस हम नहीं दिखते तो फिर बाद में जब आता है तो हम तयार होने लिए इसके लिए इसलिए every coin is positive when technology कितनी भी higher हो जाए कुछ positive भी होते राइट कुछ negative होते है तब देखते हैं positive साइसों से positive भी तो advantages and negative भी तो drawbacks and disadvantage and limitation बोलते हैं अब देखते हैं क्या है benefits पहला यहने advantages क्या है E-setup अब अगर आपको e-business start करना है कोई भी model उपर का लेलो कोई भी तो इसके लिए investment बहुत कम लगती कुछ हो क्यों क्यों क्यूंकि इसको traditional business की तरह आपको अतनी लाकत लगानी नहीं पड़ती आपको सब एक website बनानी है display करना है का तर में दोस्तने अभी एक app बनाया था उसमें वह क्या करता है उसे सारी fitting कर दी इंजिनियर ने घर बेटे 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 अब बनाती अब बनाया अब आप अप्लाय कर उसमें वह उसने अपने सब्सक्राइब क्या हुआ है उसको माल स्टोर करें जावत नहीं यहां से ओडर आता है यहां से वह उठाता है और खुदी अपने डिलिवरी करता है गाड़ी पर खुदी समझा कुछ तुमको ना मैं सुमित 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 ना आप भी सुमित सुमित चिंटू स्मार्ट कुछ भी ऐसा क्या नहीं किया था प्लेश तोर जहीं नहीं मेरे बारस नहीं नहीं बस हो गया इत्ते में इत्ते इक्स पिलता है लेकिन वहां पर क्या होता आप कितना भी बड़ा दुकान को आपको सब करना क्या है डिस्प्ले करना है तो इसको सेट अप करना बहुत ऊजी है मुझे क्या करना है एक छोटा तरूम लेना है बस शुरू कर देना है लेकिन करना करना तो कितनी बड़ी इंवेस्प्लेश नहीं नहीं कितना भी और कि अगे अगे बड़ू नो फिजिकल स्पेस रिक्वार तो ट्रेडिशनल बिजनिस यहां पर तुमको कोई जगा चाहिए ही नहीं अब एमें सब्सक्राइब दुनिया में चाहिए वर्ल्डवाइट चल रहा ना उसके दुकान कहा है पता ही नहीं नौके भी डुकान नहीं ओके भी डुकान नहीं डाभ मेंस्नो फिजिकल रिख्वार्मेन अभी को फिजिकल लिक्वार्मैंट अभी एक फिजिकल रुकानता बिभ्रचा करतें कितना infrastructure अचे पे Oracle करतें पूछ आकाश से अब अभी अभी नहीं दुकान लागी उन्हें बिग बॉर्स है ना आकाश हाँ प्रमोशन किया हूं टेंट ट्वेंटी थर्टी पॉसंट दिसकाउंट देना कि अब तो कहने का मंदब क्या है कि एक ट्रैडिशनल बिजनस के जैसा ट्रैडिशनल बिजनस के प्लीज रिक्वेस्ट कर रहा हूं अपसे रिकवेस्ट कर रहा हूं बाते बन करो को डिसकस करने आए ने टूशिंग के बाद करना में को खत्म करने तो आज टागेट है कर आए हम दो दिन पिछल रहे है हलो तो इसलिए एक ट्रेडिशनल बिजनेश जैसा यहां पर कोई आपको फिजीकल स्पेस की रिक्वाइमेंट सोरेज करने की फैसलिटी नीड नहीं है तो वही लिखावा देखो एक बिजनेश नौट रिक्वाइब फिजीकल स्पेस फिन एक्सेप इसी पेमेंट अब यहां पर क्रेट कर चलता है फंट ट्रांसपर चलता है कोई भी मोट चलता है इवन सी ओडी चलता है in the ease of payment through various option like credit card, fund transfer, etc. is added advantages. The payment can be made at any और में और में क्या है 24x7 service अब ले दुकान बंद होती नहीं है रात को एक बज़े भी customer order कर लेता, बैटा बैटा खाली है तो, है ना ? फिर next day easy communication, अब आप से communication बहुत easy करते हो वाज पोल लगाओ, चालू बात कर रहना, होता ना customer service support मिलता ना ? e-commerce communicate is easy and there is no face-to-face interaction is required, this result is easy approach यहापे क्या होता है, डेरिंग से बात भी कर रखते हैं, एक बात सामने दुकान बात करते हैं, अपन नहीं बात करते हैं, जिता डेरिंग अपन customer क्या से बात करते हैं, होता ना ? यह क्या भी जाइए, तुझी विश्टे क्या, तुमको समझ में आता नहीं क्या, होता न, नहीं होता घर में न, सामने तुम इन है, और विचारे वो, जी मेडम, जी सर, यह यह आतारे बोलते हैं, क्यों उनको बोलते हैं, बैटा, अरे तुम्हे जिवात नहीं करना ओके, फिर यह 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 बिजनेस कुछ आने के रिए, खर्चा पर होता पहला है, यह थे, जी लगाना है, वो भी लगाना है, जितना राओ कम है, एस चाहिए, यह चाहिए, यह बिजनेस में क्या करना है, घर बेटे बेटे गंड़क करो, समझा की उस तुम को? गूर रिलेसिंस इड बील्ड रिलेसिंसिटी बेविन सप्लायर इं कंजूमर आज इन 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 वार्ड डारेक कम्मुनिकेशन बेविन सप्लायर एं तो इसे नेटवर्क ही आचा हो जाता है कमुनिकेशन से जो आज बेविगयियरखिये है ग्लोबल प्लेटफ़रम और आप में आमिल रहे यहां पर ? वर्ल्ल लिकोर्ण में खेलने को मिल रहे है यनि आपको फोलोकल एरिया में नी खर रहे हो आवार्ड वाइड वाइड वैड इंटर्णेट अच्छा सुनों इंटर्णेट का बूसरा नाम है WWW और WWW लिखते न अपने वेबसाइट जाना करो तो इन चोड़ा इंटरेट को बलाते हो आपको फाइनल यर में एक कम्प्यूटर सब्जेक्ट है IWWW इंटरनेट वर्ल्ड वाइड आप सब्जेक्ट ही आपको अच्छा है आपको विकॉम में कोडिंग भी सिखाते है और बस सिखाने माला होना अच्छा और आपको लैंग्विज इस भी है जावा वगरा है आपके पोर्शन में जी आपको तीन साल छे सेमिस्टर एक सब्जेक्ट कम्प्यूटर करेगा भी कॉम में आगे पड़ू दे वर्ल्ड वाइड बैप ओफर अलॉट अप्स्पांशन तो दे बिजनिस ऑन दे ग्लोबल प्लेटफॉर्म नहीं प्लेटफॉर्म बज़रा नहीं स्टेटमेंट कुछ वहाँ पे मिसिंग है आफ चाहिए प्लेटफॉर्म औफ बिजनिस या फॉर बिजनिस औफ बिजनिस समझा के आपको तो बिजनिस से क्या होता है बिजनिस पूरे वर्ल्ड वाइट फैला सुत्याद को अमेजन की दो वेबसाइट है www.amazon.in और www.amazon.com .com वो तो वर्ल्ड वाइट चलता है उसका आपको अमाउंट डिकेंगों डॉलर में लेकिन इन में इंडियन रूपिस दीता है ऐडिया के लिए अलग से और पुरे वर्ल्ड के लिए अलग से है संदग के आपको तो इसमें इविजनिस का इक मेनीफिट किया है कि बिना इस ती रागत से आप दुकान पूरे वर्ल्ड वाइट से सकते हो गौर्वर्मेंट सपोर्ट गौर्मेंट इंकरेज इबिजनेस और फेवरेबल इन्वार्मेंट फॉर सेटिंग अप गौर्मेंट की इच्छा है कि इबिजनस फेले पुझो क्यों तो इबिजनस फेलेगा तो भायर का पैसा इंडिया में आएगा न क्योंकि जो इबिजनस बढ़ेगा तो ग्लोबल प्रिाटफंर बड़ेगा तो ग्लोबल प्रेटफर्म वर तो क्या हुआ एग्सपोर्ट बढ़ेगा एगसपोर्ट बढ़ेगा तो भायर का पैसे थार पाउन्डिया बहाईगा तो एकोкимиवश्पमेंट होगा न किसलिए गवर्मेंट की इच्छा होती कि गवर्मेंट इंकरेश करती कि ए बिजिस को लो और उसके लिए आपको सपोर्ट भी मिलता बहुत सारा आगे तीन साल लोको तीन साल सब ईबिस हो जाएगा सब गर बेटे बेटे लोगों को ओम डिलिवर्य मिलेंगी कि कस्टमर को आने की ज़र्वत नहीं और दुकान दर को दिखाने की ज़र्वत नहीं बार बस वो शोग का डिस्प्ले जो होना हो वापस समझा क्लिए अपको और एक बनाने में लगटा किता है मालूमें 20 या 30 40 जर्वस हो जाएगा ज़िए जबेढ़ कुछ मैं प्रोफेश की बाद़ आपके बिसनेस की लिए करो हो प्रोफिस्यंस में ज्यादा लगते हैं कि उसमें उप्शुंस छोन्स चुّछी सर्विस् प्रोवाइडर को ज्विस्योगए लगते उ और ओर बिजनेस वाले का दम किसमें माल में, तो कम फीचर वाला एप राप तो भी चलता है , अश्ष्ष.. हो गया क्या, बादें बन करो ना, तो अपने अपने बिजनेस को आप एकस्पांड करना है तो एकाद आए बनाओ, इनिशियेट करो अच्छे से, क्या होगा गेरो गई ना, हाद ली क्या होगा, हमेशा रहना, कभी या रहना, जबी भी कोई बड़ा सोचने माला होता है ना, तो आखरी के आखरी तक क्या होगा, यह सोच ले ना बस, भाई हा कर दिया वोड़ा है तो हाँ, जो मैंने पता था हमें कोई ऐसा होगा, तो अब यह रहना, जबी कोई नया इनिशियेट करोगे ना, तो उसमें यह सुचना कि ज्यादा चाहता क्या सकता है, ओ ज्यादा चाहता हो सकता है, अगर तुम उतना सहने लाइक हो, तो डेफिनली आ आप इनिशियेट करो, सज्जा क्या के लिए, ऐसा है, अब अब एवरी कोईने स्टू साइट पॉजिटिव हैं, दूसरा निगेटिव साइज सेकते हैं, अब ड्रॉबेक भी है, यह बिजिनस के, देख लो भाई, लेक इन फेस टू फेस इंटरेक्शन, तो यहाँ पे भा कॉस्नल टच भी नही है, और दूसरी पर कॉस्टम, बायर कॉन है, यह मालूम नहीं पढ़ता है, कॉन सेलर है, यह मालूम नहीं पढ़ता है, समझा कहा है, है माल माल बेचर है, किसका पेचर है, आतनों का मालूम इसलिए, इसलिग है, इन दग को अब सेंस of face-to-face interaction with business firms, यह से लर मेंनी बायर हैजिटेट हैस्ट इसकी चार्ट करते हैं तो केरी आउट केरी आउट ट्रांडिक्शन अदेगो क्या हुआ था मैं जब तुम्हारा प्रोजेक्टर लेनी जा रहा था यह वादा एपस्वान का तो पहले में एमेजॉन से रहा था अब बहुत बड़ी इंवेस्ट्मेंट है फिफ्टी थाउजन के आसपास था यह प्रोजेक्टर है तो मैंने मैंने एमेजॉन से मंगा भी लिया था लेकिन फिर किसी परीचित ने मिला एक और यह उन्लाइन मत मंगा क्यों भाई सेस्टा मिल रहा बहुत यहां से और वहां पर फारक है ना तो उन्होंने बुला कि देखो जो ऑन्लाइन में जो प्रोड़क्ट मिलते ना यह उस्किये होते हैं ऐसे सुना एक हैजिटेशन हुआ मैंने कर दिया और वो सही था नहीं था मुझे नहीं पता लेकिन एक यहां मन में क्योंकि मैंको निमालम वो एमेजन माला कौन से सेलर से माल रहा है और वो सेलर वो गुट को कैसे बचार है और वो सच में वह बूट की फिजीकल रिख तो अच्छी आएंगी कि नहीं आएंगी डेमेज हुआ तो फिर कल्को उसने बूला कि नहीं हम आपस लें लेक्न एक्ट्रोनिक एक्टम्स पर हम डिलेबल रहा है अब आप देखो कभी अब देखते हो कोई कोई आप प्रोट किते हो जी सब्सक्राइब इस अब आपका डूब्लिकेट देगा ऐसे आता हुआ फॉर्स कॉपी होगी तो यह एजिटेशन सबको होता है तो यह य सब्सक्राइब इसको बुलाए नेक्स इसलिए लाइक इन फेस टूफेस इंडरेक्शन फिल्साइब नो पर्सने डच अब कभी कभर क्या था है यहां पे फोर्टो देखें आपता है मल फोर्टो में तो एकडम रप्लप चक दिखता है कंचा है ना रप्चिक माल लेकिन ज मस्त लेकिन जब आता है तो फोर्टो किचेंगे किसी को भीजेंगे फिर वहां से अप्डू आता है ले लो में जब दो था भी इंसिडेंट को भेंकर में को अभी दिवाली में को एक स्वेट शर्ट पसनाई थी तो अब अधर से वो शर्ट पहन के यह इस ताइप में थी तो अलग थी वो वो डिसेंट थी तो वो न वो अच्छी लगी काफी इतना तो वह क्या तो फिर वह सुड़न मिला एक मिला सर एक नमबर दिखरी लहां मैं सर देखो दो में दोनों ट्राय करूं वो भी कप्रे ज़रा था मापे यह शोरूम में आया था ठीक है बही स्टूडन ने क्या उसने फोटो भेजा कि इसी को भी अपरू हो गया वहा मैं अच्छेंज करने क्या अंसे उसने लेख के भाग के चले मंगया? फिर जब मैंने पूछा भगी कहा अं गया वेत्यों वाग कि क्या ऐसे कैसे आपने मेरा से लेक्सिन था। भाक कि अपने बोला तोही नहीं तो वाँ बेटा बाँ टीचर्स को भी छोड़ में देखो अब वो एक्टुली मेरा एक्स फुरेंट था सीनियर था हो गया था उसका तो यहने कहना हो गया है यहां पे वो पर्सनल टच अपन पहन के देखे कैसे दचरा दश्बार पूछेंगे अच्छा लग रहा किया वो यहां नहीं होता है यहां पे दिखने में कुछ रहा होता है अभी आला लगाता है यह द्रॉबेक्स का A business lack personal touch E business lack personal touch the consumer cannot touch or feel the product and it is difficult to determine the quality of अई बैट बैडम बेटे लोगो अछूनय तो नेटियोग दिरा खाल तो नेटियो और भी सागतरों ऌसे निसारी निक्त्व जब गुट्स परस्ट नहीं टेच करते तो उसका फैब्रेक, फिर वो कैसा लग रहा है उसकी बाई पॉड़ता के नहीं यह पाउ में, तो वो फिजीकल इंस्पेक्शन जो अपन जाच पड़ता देखके करते हैं, वो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर आपन पर आप बर इंस्पेक्ट करके ने जाच पड़ता करके लेते हैं, अच्छा है कि नहीं, वो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर नहीं होता है, नहीं वापस कर दूसरा लेते है, यह द्धागा क्यों रिकला हुआ है, कपड़े का, आतना आपका शिसी भी, जिमाग सब जागा निकल रहा है, तो यह यहां पर नहीं होता, इस बिसनेस, फिजिकल इंस्पेक्शन और प्रोड़क्ट इस नॉट पॉसिबल बिफोर द बाइंग द प्रोड़क्ट, याद करो, जब ए बिसनेस में माल घर पर आता अपने गुड्स, जब तक पे नहीं पर दिलिवरी आप को समझा क्या, बिफोर बाइं, द बाइं, द प्रोड़क्ट, मस्त अफॉर्ड वांस तो चींडल, तच, इंस्पेक्शन प्रोड़क्ट विच इस नॉट पॉसिबल इन बिसनेस में ये पॉसिबल नहीं है, फिन ए इंटर फ्रोड़क्ट बावर्मिन आप गॉर्मिन में एमेजन वाला 50,000 का माल ही बचेगा, और उसको अगर वापस ने लिया तो गवर्मिन को करने केस किया, कंजूमर कोड को, तो जाले कि उसके दुकान मुझत है, ये रूल से, एक रूल है, कंजूमर प्रोड़क्शन एक्ट, और एक है, सेल्स और गुट सेक्ट, तो सेल् दिए बिजनस्मयन लीगल लायबल नहीं उसको वापस करने के लिए, तो वापस करने के लिए, तो तो ये वापस ने के लिए, ray में या एक लिए क्टis को ये, इंहीं क्या वह उसको है, के लोए च dual क लोग से ने गूट से वह बच्टा है, तो लिए आ पहले वह और यह पुसे का रूल से क्या ये एक सेल्स आफ गुड्स के इंदर एक है भायर दीव है है कि दो अक्यों ध। आप ट्राइबल के लिए एक एक्ट बना कंज्यूम पॉअ फिर लेकिन सेलर के फेवर में एक लेक्ट बना सेल्स आप इसाफ बचैट लेने के पेले तब बिम्स में करता है बायर भीवह है कि qyya करता है बायर विवेर का मतलब वहता है कि बख़यर याउने are तो देखने के पहले देख के लिए जाज परता के लिए उसको बोलते बायर बीवेर लेकिन बायर बीवेर के exceptional cases है कुछ और यह e-business उसमें आता है इसलिए government के इनके rules जो होते ना यहने consumer favorable rules होते है यहने consumer बना ही है जो seller के लिए यहने e-business वालों के लिए यह जो sales of goods बना हुआ है उसमें भी फिट नहीं बढ़ता ही विजिस क्यों कि बायर बीवेर रूल तभी लगूंगा जब consumer consumer बायर होता है न तो वह जब देख परताल करके लेंगा physical delivery लेकिन यहां पर क्या होता है यहां पर agreement पहले बन जाता है और delivery बार्म होती तो इसलिए यहां बायर बीवेर की exceptional cases में आता है इसलिए government भी इनको restrict करते है कि भाई नहीं वापस लेना अभी यह फिर बले 50,000 का क्यों नहीं पास लाका क्यों नहीं हो इस जादो को मैं जिम अपको हर एक delivery goods pay आपको replacement या दस दिन delivery seven days seven days पास जन क्या मिलता है वापस करने का क्या बोलती सुए रिप्लेस में रिफंट option डिफंट policy ओके और दूसरी बात क्या है इसका एक दूसरा पर ड्रावर क्या है कि यह बिसनेस चलता है टो अलगलग country के अलगलग rules होते है इंडिया वाला इंडिया वाले गवर्में कर लेंगी भाया तो हमारे इसे भी एक्जाम्पल देखो अभी महाराश्ट्र में सिगरेट बैंड है तो अब एमेजन वाला महाराश्ट्र में तो नहीं बेशकता यह नहीं आपको टोबे को उसमें दिखेंगा नहीं तो हर एक कंट्री के वो रूल्स फॉलो खरना होसको आपको समझागे के लिए इसलिए आप देखो आप जब एमेजन वाले का एप डाउनलोड करते हो उसमें रडिस्ट्रेशन करते हो आपको पहले पर सीटी पूछता है पूसी ते यह तो सीटी के अपने आप वहाम रावम कस्तमाइस प्रडक्स उते हैं जो आपको अपको दिखा ते शो होरो दे मैं अपको वही प्रण के जो इंडिया के दे इंसलिए बेंबैंड वाले प्रड़क्स दिखा जैनी तो इसलिए आपे कंट्री टू.टू टू प interference in the business to e-business के अंदर government काफी interfere करती है rules regulation put up करती है ज्यादा excessive transaction risk अब यहां पी कोगते consumer को risk की transaction की बहुत बात सुनने को आया था कि बोबाइल के mobile के मोबाइल के चक्कर में साबून की टिक्या निकली थी बीच में आया था ना अफवा अफवा था किया था मस्तवा स्पैम था जो भी था तो पता है जते ना आपकी आदत क्या है सुन मेरी बाद कभी कभार सुन ले सुनके ignore करना सबसे इसको बोलते है मैं चुर्ट छोड़ते इग्नोर किया ना तो इंसर उनकी उनकी है क्योंको हसेंगा ही नी फिर ये भी मत बोल ये बलंगा लोग तुछ पैस देंगे फिर अगे तो सम्टाइंग्स इग्नोरंस इस बेस्ट एंसर ध्यान दो यस तो यहां पे ट्रांडिक्शन की रिस्की होती है भाई रिस्की क्या होती है कि आपको अभी बाद प्रोड़क्स की चक्कर में कुछ और ही मिल जाता है बक्से में मालूम पड़ा पथर भरे हुए थे यहां साबून की टिकिया मिल गई है ना मुबाल की चकर में तो बीच में यह से आया था न वो तो यहां पे यह बिस्नस में देखने को मिलता है इन ए बिसनस्टेम टेक्शन विस्टेम धिस्टा अश्चाएश्चंट ऑफ इंफेल यह जो हैं प्राइन छीप वी जूट्च इंफ्रेन यह को थी डिनाइड यह आपके साइट से हुआ है तो फिर आपके पैसे हो गए इसलिए यहाँ पर फिजीकल डिलिवरी नहीं मिलती ट्रडिशनल बिजनस जैसे समझ में आरा आपके यहाँ पर फिर नेक्स दिलिवरी टाइम अब कभी कबर क्या होता है कोई प्रोड़क मंगाया इवेंट होगे उसके पार आपका करने जा लेकर आप अधना डिवाली के लिए ड्रेसिस मंगाया मस्त चार पाच आएंगे पहनेंगे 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 अधनी बाद में आ रहा है ताम का बोलेंगे मूड़ा फोड़ा तो ना उसके शॉपिंग भी असलिए कभी कबर क्या होता है और फिर अच्छा स्टॉप भी करते हैं यह से हैना आपको मालम है यह बिजनेस से आने के बाद ट्रडिशनल बिजनेस में 60-70% अफेक्ट हुआ ह और इसको इसके चक्कार में पहुत रॉट ग्या हुआ अभी गुज्रात के वियापारी ने दिवाली पर अमेजुन वाले को बहुत बड़ा धमा का दिया था अब अब एमेजन माला COD गुज्रात वालो को देता ही नहीं क्या किना तरह हूं सारे आपाज ने यूनियन मनाई कॉंसे टेडिशन बिसने और बड़े बड़े प्रोड़क्त जिसमें मुझ कार्टिंग जाहा लगता है कार्टिच जिसे फ्रीज हो गई अब अब एमेजन माने डिलिवरी करती जब लेने गाय तो चाहिए नहीं सब ने डिनाय करती और पूरा एमेजन को बहुत ब्राइब लॉस्त वह लास वह तो कि डिलिवरी चार्जेस उसको लगी ने पे पिकनाओ और वो भी भारी-बारी क्यूंकि बड़े-बड़े प्रों क कार्टिंग चार्जेस बोर लगते ना तो फिर उन्होंने न्यूस पर बुला यह सबक था एमेजन वाले के लिए और यह बात न्यूस पर भी आई थी और एमेजन के जो वहां पर मेन ऑफिस था वहां पर वहां पर ऐसे गुड्स ना भायर से बड़े थे तेसे तो यह भी भाई एक ड्रॉबेक्ट है कि अस्ता माल मंगवा के वापस कर देता है तो पुरा कार्टिंग किसको खना पड़ता है फिर फिर टाइन चैप्यश्ण को इन ऐ बिसिंस वाला को पुर फिर इल्डी तैकन फो दिलिवरी इस पंपर दिल्वर्य पेडिशनल अप्रेटिंटम्रते मिल्वां की आजा कि लेक्ट मैं लिगिन ऑनलाइन में जाओ तीन जार देन पास दिन रुका था वैर विद्वेटिशन बिजिन क्या होता अपने को एमिलिक मिलता लेकिन ओनलाइन बिजनेस में फिर्ट लेट मिलता तो यह द्रॉबग देकिया तो इसके यह एवरी कोईनेस टू साइट पॉजिट्व एंड अब एक ओनलाइन ट्रांडिक्शन करने के लिए कि अपको क्या-क्र गया स्टेप करनी है इन्हीं प्रोसीजर क्या गया सब्लोक करते हैं अब भी अपको पता नहीं कि यह स्टेप pendulum तो जेसे सब्सक्राइन क्या क्या नव्ट अनलाइन करनी है अपना नाम पता एड्रेस फोन नंबर इमेल सब डालता है बायर कस्टमर तो फर्स स्टेप है रडिस्टेशन क्या है और यह स्टेप ऐसे लगना सिक्वेंस में यह प्रोचिजर है क्या यह अब तुमने भी तो किया ना कॉनको ना उनलाइन शॉपिंग करता है आतूपकर हो तो पहला स्टेप पर रडिस्टेशन क्या करना है यहां पर आपको बढ़े साइन इन करना पड़ता है अकाउंट को अपने साइन बोलता है फिर लॉग इन तो साइन इन में आपको पूरी इंफोर्मेशन भरके आपको अपनी आईडी और पास्प्टाना पड़ता है फिर लग यहां जो और आपको साइन लॉग इन फ़रक है थाइन से वेकिपा दिन लोग इन बार बार आसते इस एक बार बार फिर अप्टा अपनी आपको बार बार फिर अब चला उसको तो फर्स टेपे रेडिस्टेशन क्या है इस रिटिस्टेशन इस रिक्वायर्ट फॉर ओ अन्लाइन ट्रटेक्षान निइज रीडिस्टर विद रॉन्लाइन वेंडर और विद बॉल्टे क्या वोते हैं यह फाइलिग रिडिस्ट्रेशन फॉर्म लोग अपलंध आधा डिस्प्लिज वोता है लेंद मार्क एना तो यह सब चीजिए आपको परनी परती है अमंग वेरियस डिटेल to the to be filled in a password relating to the register account and shopping cart for security reason account and shopping cart are password protected आपका अकाउंट होता है और shopping cart shopping cart बास्के रोटीक बास्के रेसा निकालते नहीं हाएंगी अगर तो यह काट रहता है इसा कुछ तो भी वह option में आप काट में सिल्ग एक तो कि माल में लेना है बाद में और बले कोईब्गे माल क्या करते हो आप प्लेश करते हो ऑडर करने के फ़ीपले आप काड में डालते हो फिर अ कर्ट में बआध फिर प्लेश लार bulbs कित वह ka đem क्या कि दहुँए और अच्ट में मालूं हम कार्ट क्या होता कार्ट मालम मैं कार्ट नहीं मालम कार्ट अप्शन दिखाऊंग। www.amazon.com शप्पिंग कार्ट एरे को ये रा कार्ट पहले साइन करना साइन रडिस्ट्रेशन के लिए फॉर्म को लिटा है पर लास्ट टू पॉइंट्स है मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं बाते बन कर दूंगा मैं फिर कल नया आउट सो शुरू करना है मुझे वैसे भी मैं अपने टागेट से फिरूंगा नहीं बता तक लिए इसने बोर रहा हूं मेरबानी करो तो यहां जान दो मैं बार बार नहीं बोरूंगा आपको लौंगो मल्क अम्ता है और फिर यहां पर आपको और प्लेस करना पड़ता है फिर होड़ प्लेस करने की पछिता है मिए यह कार्ट में आपका पर ऊञें को डालते हो तो पिर वहां से नरीथ प्लेस तो पहला option क्या है का ये registration अब registration और card ये दुनों अलग-अलग step होन चाहिए लेकिन उन्हें first step में merge की हुई है सब्सक्राइब हो clear तो अब सबसे पहले आप करते हो पासवर्ट शॉपिंग card होता है और account ये दुनों पासवर्ट से प्रिक्ट होता है कि कोई खोले नहीं ठीक है कोई भी उसका misuse ना करें फिर दूसरा place order फिर आप वहां से cards से उठाके उसको order place करते हो है ना an online shopper ये अपना customer can pick and drop the things in shopping cards फिले पना करते है शॉपिंगार्ट में पिक करते है और रॉप रालते है वा लिक्या ओप्शन drop transfer to shop a shopping card तो पना डालते है the shopping card maintain the record what items have been picked up और shopping card अपको मेंदें करते है कि आपने कॉन कॉन से अटम उटाई हुए याप इमेजिन इमेजिन रोज शॉपिंग अप्शन रॉप्शन आपने वहां से ओर रेप्लेस करने के पर आपका payment gateway आता है अप्शन क्या आता है फिर payment gateway धर्ट से बोती है payment gateway में आपको इतनी सारी आप्शन मिलते है सबसे पहले आता है COD क्या आता है सबसे बिलाता है COD क्या आता है माल लो पैसा दो को दिर वाले को बराबर है दकस्ट प्रदस यूड़ी अभी एमिक आपारों यार बुद मुझे आता हूं जांटे जांदू दकस्टमर दकस्टमर ले में दो पेमेंट आफ्टर री रसीव दिप्रद याम इस दिमीक आदे एक आच से माल लो सियोड़ी इडिज मेड एड दोर स्टेप तो यह पेमेंट कहां देना पड़ता है जब घर पर आपका माल आता है तब गुट्स आता है तब आइधर इन कैश और बाइड देबिट और उसके पास एक मशिन भी होती है अपनों सब्सक्र यहां पर दोजी नहीं है अकोला अब नीको नहीं को नहीं मालूब का दो किलिए झाल नॉबग़ को यहां पर चेक अब चेक बहुत कमी लेते ऐख्छी देवेंटर कलेक्ट अ श्रॉम गुक्स्तोमर इन आफ्ट रियसंचेक बूस्ट आदि दिलिवट अभिट एहां पर क्या आपका यहां पर नेक्टा है प्रवेक्ट है। चेक में क्या होता है। अगर आपने चेक को चलेक किया है। बहुत कम ओनलाइन प्रेट्ट्रम चेक औप्शन रखते है। पुछो क्यों। चेक जबता क्लिर नहीं होता। जबता वो गुड्स की डिलेट देते हैं आपको। तो इसलिए आप देखों मैक्जिमम् वेंडर्स ओनलाइन वेंडर्स जो दें सेलर कंपनियां वो चेक को ओप्शन देती नहीं आपको। लेगिन चेक भी ओप्शन है। लोग के साथ चेक को भी अप्सिप्टन्स मिलता है कि चेक क्या है निगोशिवल तो इसलिए चेक को यह प्रॉब्लम क्या है कि रिएलाज़शन होने के बाद आपको गुड्स मिलता है। समझा करें आपको चेक जालना पड़ता है कंपनी के नाम का और वो अगर क्लियर हो गया तो जाके आपको गुड्स माल घर पर आता है। फिर नेट बैंकिंग यह तो चल रही है आजकल बैंकिंग सर्विस दे रही है तो उसमें आइड पास्फर होता है वो लगाओ और आपका पैसा आपके बैंक आपको इसको बताने इंट बैंकिंग है नेट बैंकिंग है। इस अड़ इस अलेक्ट्रोनिक फैसलिदी क्या ही है। आफ ट्रांस्परिंग फॉन्स तू दू द अब जो भी है अकाउंट आफ रिषीब द आवंट सेलर डिस्पेच एंड डिलिवरी द आपको पैसे मिलते ही आपको इसको निकलता है वहां से और आपको गूट परश्टा है। फिर क्रेडिट काद इंटेबर गेंड आंट व्हां तूवां फ्रॉम थूर्ड पायर कि कर देमि आप मालू में आप ऑलों में आप जिब आनलेन पिद्स कर तो भी डिजर कार नंबर एग्स परीन थी थी किया चुछ मिद्धी थी दिनम्र इस अपको फेल अब करें आप क्रेट कार से पिमिन लिए इंड करते हो ते इन डिजर के अने कोई यह वागर It is form of electronic currency that exists only cyber space काँ होता है ये? It has no real physical property ये कोई real physical property निये, ये क्या है? cyber space ये इन्टरेंट के थू ट्रांसपर होता है बस But offer the ability to use real currency in electronic performance और इसकी ताका तो तो नहीं होती है जितनी आप currency physical format के होती है ये अगर गुगल पे 500 गल दिया तो कोई ये नहीं बुलाँगा ने 500 दे का पांसो बेजा कहाँ 500 रुपे बेजा गुगल पे ने पांसो रुपे आपको physical format दिये उतना ही पावर है समझा क्लिए है आपको? तो electronic digital cash का उतना ही पावर जितना physical cash का होता है और आगे देखो सब लोग मोदी जी का mission है cashless connection क्या है? cashless connection है digital cash उतना तो इसी के जाए जमेरा e-business model खतम होता है कल नया model देंगे emerging mode में वो है outsourcing क्या होता है कल discuss करेंगे और इसके बागे बढ़ेंगे have a nice day take care झाल क्या जाय जाए जागे जाए जाए भागे जाए